नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपको फिर से स्वागत करता हूं। 109th वीडियो है ये spectrum modern history की। क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं हम लोग इस वीडियो में? तो हम लोग Poona Pact के बारे में यहाँ पे जानेंगे। इंपैक्ट क्या हुआ था Poona Pact का दलित्स पे, डिप्रेस्ड क्लासेस पे, Joint Electorate का कंसेप्ट क्या था और Joint Electorate की वजह से डिप्रेस्ड क्लासेस पे क्या इंपैक्ट आया और प्रोबेबल इंपैक्ट क्या होता अगर सेपरेट Electorates दे दिए जाते डिप्रेस्ड क्लासेस को। और गांधी जी ने जो हरिजन कैंपेन चलाया, हरिजन कैंपेन मतलब कि भैया ये जो डिप्रेस्ड क्लासेस हैं, दलित्स हैं, इनको मेन स्ट्रीम हिंदू सोसाइटी के साथ जोड़ने की जरूरत है। ये जो सालों से, हजारों सालों से इंडियन सोसाइटी से ये लोग कटे हुए हैं, ये जोड़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके लिए एक मेजर बेसिस पे हरिजन कैंपेन चलाया गांधी जी ने, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ क्लासेस चाहती थी कि डिप्रेस्ड क्लासेस को सेपरेटेड Electorates मिल जाए और जो हिंदू सोसाइटी वो अंदर से दब जाए। सबसे ज्यादा ये ब्रिटेन चाहता था, क्योंकि ब्रिटेन इंडिया पे राज करना चाहता था, फूट डाल के उसकी डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी हमेशा से रही थी। तो इन सब चीजों को मैं बहुत डिटेल में आपको समझाऊंगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। ये किताब अगर आपके पास नहीं है तो खरीद लें, पुराना एडिशन हो तो भी चलेगा, नहीं है तो नीचे लिंक दे रखा है, आप वहां से क्लिक करके भी खरीद सकते हैं। मेरी तरफ बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप Join बटन दबा के मेंबर बन सकते हैं, उससे मेरी भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं किसकी, Poona Pact की। Poona Pact को साइन किया किसने? एक तरफ थे आपके बी आर अंबेडकर साहब on behalf of depressed classes. ये पैक्ट साइन किया गया कब? 24 सितंबर 1932 को। और ये जो डिप्रेस्ड क्लासेस को सेपरेट इलेक्टोरेट दिए गए थे कम्युनल अवार्ड के द्वारा, कम्युनल अवार्ड के बारे में आपको जानना है जो कि रामसे मैकडोनल्ड लेके आए थे, जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, तो आप मेरी पिछली वीडियो देखिए जाके, वहां पे आपको कम्युनल अवार्ड पता चलेगा। तो कम्युनल अवार्ड ने पूरी तरीके से साजिश कर ली थी कि हिंदू सोसाइटी को तोड़ देंगे। उन्होंने Electorates बांटे सेपरेट और डिप्रेस्ड क्लासेस को भी इलेक्टोरेट दिए। गांधी जी का सिंपल ये बोलना था कि डिप्रेस्ड क्लासेस को इलेक्टोरेट देके आप उनका कुछ भला नहीं कर रहे हो, आप इंडियन सोसाइटी को और पोलराइज कर रहे हो और फूट डलवा रहे हो। तो पहले जो दंगे भड़कते थे हिंदू मुस्लिमों के बीच में, अब ये दंगे हिंदुओं के अंदर ही भड़कने शुरू हो जाएंगे अगर ये सेपरेट इलेक्टोरेट वाला कंसेप्ट निकल के आ गया। तो कहीं ना कहीं गांधी जी ने इस चीज को रोका और गांधी जी इस चीज को रोकने के लिए अनशन पे बैठ गए। जब अनशन पे बैठ गए तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर्स और खुद बाबा साहब एक्टिव हो गए और उन्होंने बोला कि चलिए ठीक है, कुछ करते हैं, एक बीच का सॉल्यूशन निकालते हैं। और बीच का सॉल्यूशन कैसे निकाला गया कि जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स थे वहां पे जो सीटें रिजर्व थी डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए, उसको बढ़ा के कितना किया गया, 71 से 147। और जो सेंट्रल लेजिस्लेचर था वहां पे 18% सीटों का रिजर्वेशन किया गया डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए। यानी कहीं ना कहीं जितना रिजर्वेशन या फिर आप कह सकते हो कि जितनी सीटें अलग से एलोकेट करी जा रही थी डिप्रेस्ड क्लासेस को थ्रू कम्युनल अवार्ड, उससे ज्यादा सीटें रिजर्व कर दी गई Poona Pact के थ्रू।
और ये कहीं ना कहीं जरूरी था दोस्तों, मैं बताता हूं क्यों। देखिए, first of all Poona Pact से जो हिंदू सोसाइटी थी वो आपस में बटी नहीं। Poona Pact के बाद भी बहुत सी गलतियां बताई जा रही हैं Poona Pact में, उन गलतियों को मैं अभी आपके साथ डिस्कस करता हूं, स्पेक्ट्रम में लिखी हुई है। लेकिन अगर Poona Pact ना होता ना तो चीजें और ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती थी। अगर बात की जाए Poona Pact में, तो Poona Pact में इस बात को बोला गया कि ठीक है भाई, सदियों से डिप्रेस्ड क्लासेस को दबाया गया है, तो कहीं ना कहीं उनके अपलिफ्टमेंट के लिए उनको पॉलिटिकल राइट्स देने पड़ेंगे, उनको रिजर्वेशन देना पड़ेगा। ये बात बिल्कुल सही और सही थी भी, क्योंकि जिनको आपने कास्ट के आधार पर दबाया है, अगर उनको ऊपर उठाना है तो आप बिल्कुल लेवल प्लेइंग फील्ड से नहीं उठा सकते, आपको उनको थोड़ा एडवांटेज देना पड़ेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अब बात दोस्तों यहाँ पे यह है कि यहाँ पे क्या बोला गया, Joint Electorate, मतलब कि अगर डिप्रेस्ड क्लासेस का मान लीजिए रिजर्वेशन किया गया है और कोई एक सीट है जो डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए रिजर्व्ड है, अभी उस सीट पे कोई डिप्रेस क्लास के बंदे को अगर इलेक्ट किया जाएगा तो वो सबके लिए काम करेगा। तो किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से मान लीजिए कोई डिप्रेस क्लास का पर्सन खड़ा हो रहा है, वो इलेक्ट हो रहा है, तो वो तो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में रहने वाले सब लोगों के लिए काम करेगा, चाहे उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में मुस्लिम रहते हो, हिंदू रहते हो, किसी और धर्म के लोग रहते हो, ऊंची जाति के, नीची जाति के, वुमेन, सबके लिए काम करेगा, तो उसको चुने भी सब लोग। सिंपल ये लॉजिक था। तो Joint Electorate बोला गया, यानी कि जो सीटें रिजर्व क्लासेस के लिए, मतलब डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए रिजर्व हैं, उन पे अगर कोई रिजर्व क्लास का बंदा खड़ा हो रहा है उसके लिए वोटिंग सब लोग डालेंगे, सब लोग वोटिंग डालेंगे, इसको बोला गया Joint Electorate. लेकिन यहां पे कुछ कमियां बताई गई स्पेक्ट्रम में। क्या कमियां बताई गई? ये जो Poona Pact था ये लॉन्ग टर्म में दलित के लिए अच्छा नहीं था, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो पुराना हिंदू सोशल ऑर्डर था वो कंटिन्यू रहा। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, पुराना हिंदू सोशल ऑर्डर कंटिन्यू रहा। कहीं ना कहीं अपर कास्ट के लोग जो थे वो धर्म के ठेकेदार जो बन के बैठे थे, वो धर्म के ठेकेदार अपनी ताकत छोड़ना नहीं चाहते थे। जब वो अपनी ताकत छोड़ना नहीं चाहते थे तो वो लोअर क्लास के लोगों को दबाते रहेंगे, हमेशा परेशान करते रहेंगे उनको, ठीक है। तो उसके बाद देखिए, अगर आप एक सीट को डिप्रेस्ड क्लास के लिए रिजर्व कर रहे हो, तो अगर सिर्फ डिप्रेस्ड क्लास का बंदा वोट डालता है तो वो अपने ट्रू रिप्रेजेंटेटिव को वोट डालेगा, और कहीं ना कहीं अगर Joint Electorate के लोग वोट डालते हैं तो कहीं ना कहीं वो मेज, मतलब देखिए, डिप्रेस्ड क्लासेस से जो लोग चुन के आ रहे थे वो लोग किसको रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं, ये एक मेजर चीज थी। बाबा साहब ने और बहुत सारे और डिप्रेस्ड क्लास के लीडर्स ने बोला कि इफेक्टिव लीडरशिप नहीं आई इस Poona Pact की वजह से। Poona Pact ने जो मेजोरिटेरियन कास्ट हिंदू ऑर्गेनाइजेशंस थे, जो कि यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस को बताया जा रहा है, कहीं ना कहीं दोस्तों उस समय पे जो इंडियन सोसाइटी थी बहुत ज्यादा पोलराइज थी। उस समय पे गांधी जी के सामने और दूसरे नेशनलिस्ट लीडर्स के सामने जो चैलेंजेस थे वो इतने ज्यादा एक्यूट थे जिनको सोच पाना मुश्किल है आज की डेट में। आज की डेट में जब पैसा इतना आ गया है लोगों के पास, हम लोग सत्तर साल आगे आ चुके हैं अपनी आजादी से, और ये बात हो रही है आजादी से भी बीस साल पहले की।
1932 की बात हो रही है, उन्नीस सौ सैंतालीस में तो आज़ादी से पंद्रह साल पहले की बात हो रही है। आप समझ लीजिए आज की डेट में जब कास्ट के नाम पे हमको रूरल एरियाज में दंगे होते नजर आते हैं, ऑनर किलिंग्स होती नजर आती हैं, तो उस समय पे तो क्या ही हालात रहे होंगे ये आप इमेजिन कर सकते हो। तो ये जो Poona Pact हुआ, इसके बाद बाबा साहब और जो बाकी डिप्रेस क्लास के लीडर्स थे उन्होंने क्या बोला कि देखिए ये जो Joint Electorate का सिस्टम लेके आए हो आप Poona Pact में, इसके चलते आपने डिप्रेस्ड क्लासेस को इफेक्टिवली कुछ भी नहीं दिया। तो भले ही आपने सीटें रिजर्व कर दी डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए, लेकिन उन सीटों पे जो कैंडिडेट खड़ा हो रहा है, अभी डिप्रेस्ड क्लास की सीट पे कैंडिडेट बहुत सारे खड़े होंगे। तो मान लीजिए डिप्रेस्ड क्लास के तीन कैंडिडेट एक सीट के लिए खड़े हो रहे हैं, उनमें से कोई एक कैंडिडेट इंडियन नेशनल कांग्रेस का होगा, ठीक है ना। अब उस कैंडिडेट के लिए सब लोग वोट डालेंगे, डिप्रेस क्लासेस के लोग भी वोट डालेंगे और बाकी मेजॉरिटी जो हिंदू कास्ट के लोग हैं वो भी वोट डालेंगे। तो जो मेजॉरिटी हिंदू कास्ट के लोग हैं, चूंकि वो संख्या में ज्यादा हैं, तो वो उस कैंडिडेट को चुनेंगे जो कि डिप्रेस क्लासेस का है बट इंडियन नेशनल कांग्रेस ने नॉमिनेट किया है। तो उससे होगा ये कि उनका जो ट्रू रिप्रेजेंटेटिव है वो राज नहीं कर पाएगा। और ये फ्लॉज बताए गए। कुछ हद तक देखिए ये फ्लॉज बिल्कुल सही है, लेकिन अगर आप सेपरेट इलेक्टोरेट की बात कर लो, मान लीजिए कि Poona Pact हुआ और Poona Pact के थ्रू रिजर्वेशन दिया गया और जो डिप्रेस क्लासेस के लीडर चुन के आए, कहीं ना कहीं वो प्रो इंडियन नेशनल कांग्रेस से पूरी तरीके से डिप्रेस क्लासेस के लिए काम नहीं कर रहे थे। बट यहां पे बात है सोसाइटी के पोलराइजेशन की। मान लीजिए अगर सेपरेट इलेक्टोरेट आ जाता तो क्या आपको लगता है कि इससे ज्यादा बेटर चीजें होती? नहीं होती। इंडियन सोसाइटी और ज्यादा बट जाती, और ज्यादा टूट जाती, हिंदू धर्म अंदर से टूट जाता, अंग्रेजों के खिलाफ आजादी मिलना और मुश्किल हो जाता अगर उस समय पे सेपरेट एक, अब देखिए इमेजिन तो नहीं करना चाहिए, बट आप इमेजिनेशन पे जाओ तो आप क्या-क्या चीजें इमेजिनेशन कर सकते हो। धर्म के आधार पर देश बट गया, हिंदू मुस्लिम धर्म के आधार पर इंडिया बन गया, पाकिस्तान बन गया। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1909 में, जब इंडियन काउंसिल एक्ट आया था, जब मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था। उससे पहले मुस्लिम लीग बना था। अब सोचिए 1932 के कम्युनल अवार्ड में अगर आप डिप्रेस्ड क्लासेस को सेपरेट इलेक्टोरेट देते तो इस बात को कह देना कोई बहुत बड़ा एक्स्ट्रापोलेशन नहीं होगा कि भैया हो सकता है उन्नीस सौ आजादी में जब हमको आजादी मिलती तो कहो पाकिस्तान के साथ एक और कंट्री बन जाती कास्ट के आधार पर। हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। इसीलिए बहुत फॉर्चुनेट था और ये गांधी जी की ही लीला थी कि सेपरेट इलेक्टोरेट के बेसिस पे हिंदू सोसाइटी उस समय नहीं टूटी, बहुत ज्यादा डेंजरस हो जाता। ये बात बिल्कुल सही है कि कहीं ना कहीं Poona Pact का फायदा हुआ दलित्स को, लोअर कास्ट के लोगों को, उस लेवल पे नहीं हुआ और उसको सुधारने की जरूरत थी। फिर कहीं ना कहीं यह भी बोला गया कि Poona Pact के चलते जो डिप्रेस्ड क्लासेस के पॉलिटिकल फील्ड में जो डेवलपमेंट था, आइडियोलॉजिकल फील्ड में डेवलपमेंट था, कल्चरल फील्ड में डेवलपमेंट था, उसमें वो लोग आगे नहीं आ पाए। कहीं ना कहीं जो ब्राह्मणिकल ऑर्डर था वो अभी भी डिप्रेस्ड क्लासेस को दबाने की कोशिश कर रहा था। तो इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रैटर्निटी, जस्टिस, जिस सिद्धांत पे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना है, उस सिद्धांत पे दलित के लिए काम नहीं हो पाया।
कहीं ना कहीं अगर हिंदू सोशल ऑर्डर में एक सेपरेट और डिस्टिंक्ट एग्जिस्टेंस देते सेपरेट इलेक्टोरेट के थ्रू डिप्रेस क्लासेस को, तो इनका ज्यादा डेवलपमेंट होता। नो डाउट ये बात कुछ हद तक सही है, लेकिन आप देखिए दोस्तों, आपने धर्म के नाम पे देश बना दिया। देश अलग बनने से किस हद तक मुस्लिम धर्म के लोगों का भला हुआ है ये आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। पाकिस्तान में जो मुस्लिम्स हैं और इंडिया में जो मुस्लिम्स हैं, इंडिया में जो मुस्लिम्स हैं वो आइडियोलॉजिकली, फाइनेंशियली, सोशली पाकिस्तान के मुस्लिम से बहुत ज्यादा आगे हैं और आगे भी वो आगे ही रहेंगे। तो ऐसा नहीं है कि धर्म के आधार पे नाम पे देश बन गया तो वो देश में जो लोग हैं वो बहुत फल फूल रहे हैं, गरीबी में भुखमरी से मर ही रहे हैं वो, ठीक है ना। और सारा का सारा टेररिज्म पाकिस्तान से ही एमिनेट कर रहा है। अगर देश ना टूटा होता तो ये जितने भी बवाल आज पाकिस्तान से एमिनेट कर रहे हैं ना, वो नहीं कर रहे होते। तो जरूरी नहीं है कि ये बोल देना कि उस समय पे सेपरेट इलेक्टोरेट दे देते तो सब कुछ अच्छा ही हो जाता, कहीं ना कहीं और डिविजिव और खतरनाक हो सकता था। फिर वही Joint Electorate की बात, जैसे कि देखिए जो वर्किंग कमेटी थी all India scheduled caste federation की, इसने क्या बोला कि भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर ये जो इलेक्शन हुए हैं 1935 वाले, इसके अंदर Joint Electorate का सिस्टम था। मैंने बताया ना कि शेड्यूल कास्ट के लिए जो सीटें रिजर्व की गई थी उसमें जो कैंडिडेट्स खड़े हो रहे थे वो शेड्यूल कास्ट के ही थे, लेकिन इन कैंडिडेट्स को अलग अलग ग्रुप्स ने नॉमिनेट किया था। तो हो सकता है कि कुछ को बाबा साहब ने नॉमिनेट किया हो, कुछ को इंडियन नेशनल कांग्रेस ने नॉमिनेट किया हो। अभी इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्यादातर लोग सपोर्ट करते हैं, तो ओवरऑल अगर सब लोग इन शेड्यूल कास्ट के मेंबर्स के लिए वोट डालेंगे तो भाई जो कास्ट हिंदू है जो कि मेजोरिटी में है वो वोटिंग जिता सकते हैं उस शेड्यूल कास्ट के कैंडिडेट को जो जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस सपोर्ट कर रही है। तो ओवरऑल टू रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं पहुंच पाएंगे, जो कि डेंजरस है। और 1932 में भले ही बाबा साहब ने Poona Pact साइन किया, 1947 तक बाबा साहब Poona Pact की बुराई करते रहे। तो कहीं ना कहीं बाबा साहब को बाद में लगा होगा कि नहीं भाई मैंने Poona Pact साइन करके गलती कर दी, चलिए वो एक अलग चीज है। अब बात करते हैं गांधी जी के हरिजन कैंपेन की। गांधी जी जो डिप्रेस क्लासेस के लोग थे उनको हरिजन बोलते थे, उनको उन्हें लोअर कास्ट बोलना अच्छा नहीं लगता था। अब गांधी जी जानते थे कि जो सरकार है ये बहुत शाणी है, डिवाइड एंड रूल इसकी पॉलिसी रही, कैरेक्टरिस्टिक डिवाइड एंड रूल इसके नाम पे ये दबाती है और कहीं ना कहीं ये हिंदू सोसाइटी को अंदर से तोड़ना चाहती है। धर्म के नाम पे इसने हिंदू मुस्लिमों को तो ऑलरेडी अलग कर रखा है और अब ये हिंदू सोसाइटी को भी तोड़ रही। तो यहाँ पे गांधी जी ने मिशन मोड उठाया और मिशन मोड उठा के बोला कि भैया मैं डिप्रेस क्लासेस के लिए काम करूंगा, और जितने भी गांधी जी के फॉलोअर्स थे पूरे देश को उन्होंने कॉल की कि आप डिप्रेस क्लासेस के लिए काम करिए, आप उनको अपना भाई समझिए, आप उनके घर में खाना खाइए, आप उनके साथ बैठिए। इन सब चीजों को गांधी जी ने प्रमोट किया। एक कैंपेन सा चला दिया इन्होंने अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट, और ये कैंपेन शुरुआत में इन्होंने जेल से चलाया, बाद में जब अगस्त 1933 में इनको छोड़ दिया गया तो जेल से बाहर निकल के भी प्रोएक्टिव बेसिस पे इन्होंने कैंपेन चलाया। जेल के अंदर रह के उन्होंने एक संस्था की स्थापना की जिसका नाम था all India anti untouchability league. सितंबर 1932 में इस संस्था की स्थापना हुई और इसकी एक वीकली मैगजीन निकलती थी हरिजन, जो कि जनवरी 1933 से शुरुआत की किसने, गांधी जी ने।
गांधी जी जब जेल से बाहर निकल के आए तो वो साबरमती आश्रम नहीं गए जो कि उनके रहने का घर था। उन्होंने बोला है कि मैं साबरमती आश्रम तब तक नहीं जाऊंगा जब तक मुझे स्वराज नहीं मिल जाता, तब तक मुझे आजादी नहीं मिल जाती। और वो सत्याग्रह आश्रम चले गए वर्धा में, और वर्धा में वो काम करने लगे। उन्होंने बोला कि देखिए 1930 में ही गांधी जी ने बोल दिया था कि मैं साबरमती आश्रम तब तक नहीं आऊंगा जब तक स्वराज नहीं मिल जाता, और 1930 से ही आपका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हुआ। जब वो जेल से छूटेंगे 1932 में, 1933 के लगभग लगभग जनवरी, ये लगभग आप कह सकते हो कि अगस्त 1933 में वो जेल से निकले। तब तक वो जेल में रहे। Civil disobedience movement, sorry second round table conference 1932 में जब वो अटेंड करके वापस आ गए थे, तो लिटरली उन्होंने 1930 में साबरमती आश्रम छोड़ दिया था और उन्होंने बोला था जब तक स्वराज नहीं मिलेगा तब तक मैं लौटूंगा नहीं। और जब वो जेल से निकले 1933 में तो वो सत्याग्रह आश्रम वर्धा से ऑपरेट करने लगे। 1932 में वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से वापस आए थे। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट उन्होंने स्टार्ट, स्टार्ट किया। स्टार्ट करते उनको अंग्रेजी सरकार ने अरेस्ट कर लिया, जेल में डाल दिया और उसके बाद वो जेल से निकलने के बाद भी वर्धा में गए। तब वर्धा से गांधी जी ने अपने हरिजन टूर को शुरू किया। पूरे देश में उन्होंने गश्त लगानी शुरू करी। नवंबर 1933 से लेकर जुलाई 1934 तक 20,000 किलोमीटर गांधी जी ने ट्रेवल किया, पैसे इकट्ठे किए हरिजन सेवा संघ के थ्रू। इस संघ के मेंबर्स का काम क्या था कि वो जगह जगह पे जाके ये जो कास्ट के नाम पे बंटवारा हो रखा है सोसाइटी में, इसको रोकने की कोशिश करेंगे। अनटचेबिलिटी के खिलाफ एक मुहिम छेड़ दी गांधी जी ने। गांधी जी ने बोली कि ये जो अनटचेबिलिटी की प्रथा चला के आपने हिंदू सोसाइटी के अंदर से तोड़ रखा है, मैं इसको बिल्कुल अपोज करता हूं। उन्होंने अपने फॉलोअर से बोला कि गांव-गांव में जाओ और हरिजन्स के सोशल अपलिफ्टमेंट के लिए, इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट के लिए, पॉलिटिकल और कल्चरल अपलिफ्टमेंट के लिए काम करो। इसके लिए गांधी जी ने फास्ट भी किए 8 मई को, 16 अगस्त को 1934 में। कहीं ना कहीं गांधी जी एक मुहिम छेड़ देना चाहते थे देश में, जहां पे भी गांधी जी के फॉलोअर्स वो चाहते थे कि अगर वो गांधी जी को फॉलो करते हैं तो वो अपने भाइयों के साथ, वो लोअर कास्ट के भाई जिनको हमेशा से उनके कास्ट के आधार पर दबाया गया था, उनके साथ दोस्ती करें, उनको आगे बढ़ने का मौका दें। यहां पे गांधी जी, एक चीज गांधी जी ने बहुत प्रॉपर तरीके से की। देखिए गांधी जी की अप्रोच में और बाबा साहब की अप्रोच में एक मेजर फर्क था। बाबा साहब की अप्रोच क्या थी कि वो अपर कास्ट पे सीधे अटैक करते थे, अपर कास्ट को उल्टी सीधी बातें बोलना, अपर कास्ट के अगेंस्ट बात करना, ये बोलते थे बाबा साहब। गांधी जी ये नहीं करते थे, क्योंकि गांधी जी जानते थे कि अगर मैं सीधे सीधे अटैक करने लगूंगा अपर कास्ट के लोगों पे तो उसका रिएक्शन आएगा, और रिएक्शन जब भी किसी चीज का आता है वो कभी पीस लेके नहीं आता, वो हमेशा लड़ाई लेके आता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल बाबा साहब का क्या बोलना था कि कास्ट सिस्टम को आप एलिमिनेट कर दो। गांधी जी जानते थे कि कास्ट सिस्टम एलिमिनेट नहीं हो सकता, कास्ट सिस्टम एलिमिनेट करने के चक्कर में लड़ाई और हो जाएगी। तो गांधी जी ने कास्ट सिस्टम को एक नया नाम दिया। गांधी जी ने बोला जो वर्णाश्रम सिस्टम है, जो चार आपने कास्ट बना रखी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये जो कास्ट है ये ऑक्यूपेशन के बेसिस पे है और इसमें इंटर कास्ट मोबिलिटी है। तो मान लीजिए कोई एक वैश्य धर्म का पर्सन अच्छी शास्त्रों की नॉलेज रखता है तो वो पंडित बन सकता है। और अगर एक पंडित पर्सन बिल्कुल भी टैलेंटेड नहीं है, एकदम गधा बिन पढ़ा हुआ बैल है, तो वो नीचे शूद्र की क्लास में जाके कुछ और काम कर सकता है। ऑक्यूपेशन के हिसाब से उन्होंने चीजों को डिसाइड किया। तो मतलब कि ये जो चार वर्ण थे जिसमें बोल दिया कि हाँ भाई पंडित और क्षत्रिय धर्म के ठेकेदार हो गए, वैश्य धंधा करेंगे और एग्रीकल्चर करेंगे, बिजनेस करेंगे, और जो शूद्र उनको सारे गंदे काम आपने दे दिए। तो गंदे काम अगर आप देने की बात करो तो गंदे काम आप उन पर्सन्स को दो जो बिल्कुल ही अनटैलेंटेड है, और शूद्र के अंदर से भी अगर कोई टैलेंटेड बंदा निकल के आता है तो वो पंडित का भी काम कर सकता है, क्षत्रिय का भी काम कर सकता है। ये गांधी जी की अप्रोच थी। गांधी जी कभी-कभी देखिए बहुत सारी जगहों पे पब्लिकेशंस में लिखा रहता है कि गांधी जी कास्ट सिस्टम को सपोर्ट करते थे, लेकिन वो किस प्रकार के कास्ट सिस्टम को प्रमोट करते थे ये लोगों ने नहीं ध्यान दिया होगा। तो जो लोग अपने आपको क्षत्रिय क्लास का बोलते हैं, जरूरी थोड़ी ना कि क्षत्रिय क्लास में सब लोग बड़े हिम्मती हो, तलवार उठा के सबको मारना शुरू कर दें। कुछ तो भीगी बिल्ली भी होंगे कि भैया एक चींटी सामने आई, छिपकली सामने आई तो उछल के दीवार पे बैठ गए, ऐसे भी बहुत सारे लोग होंगे। तो उस तरीके के लोग भाई दूसरे कास्ट में शिफ्ट हो जाएंगे। समझ रहे हो ना आप? ऑक्यूपेशन मतलब कि ये जो आपने कास्ट के आधार पे ऑक्यूपेशन बना रखी है वो ठीक है। कैसे कहीं से भी गांधी जी ने जो टॉप क्लास के जो लोग थे, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पंडित, जो भैया बड़े धर्म के ठेकेदार थे, और क्षत्रिय, ये जो शुरुआत की दो ऊपर की कास्ट थी जिसने पूरे सोशल ऑर्डर को डोमिनेट कर रखा था, ये डोमिनेंस के अगेंस्ट गांधी जी ने बोला। गांधी जी ने बोला कि कास्ट सिस्टम केवल ऑक्यूपेशन को डिनोट करता है और ऑक्यूपेशन में आप टैलेंट के हिसाब से एक कास्ट में दूसरे कास्ट में शिफ्ट हो सकते हो, ये गांधी जी का कहना था। तो ये कास्ट सिस्टम था जिसको गांधी जी सपोर्ट करते थे, ना कि वो कास्ट सिस्टम जहां पे ऊपर के क्लास के लोग नीचे के क्लास के लोग को दबाएंगे। और गांधी जी एक ऐसा सिस्टम चाहते थे जहां पे अपर कास्ट के लोग लोअर कास्ट के लोग एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करें, एक दूसरे के साथ दोस्ती से रहें। क्योंकि अगर सीधे सीधे गांधी जी अपर कास्ट के लोगों को अटैक करने पड़ेंगे तो सोसाइटी बट जाएगी। देश का सबसे बड़ा लीडर अगर अपर कास्ट के लोगों को अपोज करेगा तो सोसाइटी बट जाएगी। ऑलरेडी माहौल बहुत ज्यादा पोलराइज था धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, और पोलराइज गांधी जी इसको करना नहीं चाहते थे। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि गांधी जी उस उन चीजों की निंदा नहीं करते थे, वो अत्याचारों की निंदा नहीं करते थे जो कि अपर कास्ट के लोगों ने लोअर कास्ट के लोगों ने अगेंस्ट किया। अब गांधी जी ने समय समय पे जो हमेशा से अत्याचार लोअर कास्ट के लोगों के अगेंस्ट हो रहा था उसके बारे में बोला, और एट द सेम टाइम उन्होंने बोला कि अपर कास्ट के लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि वो लोअर कास्ट के लोगों को फील कराएं कि उनके भाई हैं, और भाइयों को घर के अंदर रखा जाता है, उनके साथ बैठ के खाना खाया जाता है, जो कि उस समय की सोसाइटी में नहीं होता था। फिर गांधी जी ने बोला कि अनटचेबिलिटी को कंप्लीटली मैं इरेडिकेट करूंगा, सारे टेम्पल्स आप लोअर क्लास के लिए छोड़ो। लेकिन जैसे ही गांधी जी ने यह बोलना शुरू किया, भले ही वो सीधे सीधे अपर कास्ट को अपोज नहीं कर रहे थे, बट जो धर्म के ठेकेदार थे उनको तो नाराजगी हो ही जाएगी। धर्म के ठेकेदार के पास काम क्या था? देखिए, जब आपके पास कोई काम नहीं होता तो आप यही बकवास चीजें करते हो, तो या तो औरतों को मारो या फिर उस सोसाइटी में जो दबे हुए लोअर कास्ट के लोग थे उनको दबाओ। तो जो अपर कास्ट के लोग थे बंगाल और बाकी देश में, उन्होंने क्या किया कि भाई ये जो गांधी जी है ना, ये हमारी डोमिनेंस को खत्म कर रहे हैं, तो काहे की नेशनल यूनिटी, अरे हमको आजादी नहीं चाहिए, हमको तो इन्हीं लोगों को दबाना है, तो हम अपने घर की औरतों को मारेंगे, और इन शेड्यूल कास्ट और जो शेड्यूल ट्राइब के लोग हैं इनको मारेंगे। यही हमारा वो है। नेशनलिज्म से उनको कोई मतलब नहीं है। गांधी जिस लेवल पे सोच पा रहे हैं वो तो उस लेवल पे सोच ही नहीं पाएंगे। तो यहां पे कुछ अपर कास्ट के गधों ने क्या करना शुरू कर दिया, उन्होंने सरकार का साथ देना शुरू कर दिया। उन्होंने सरकार से बोला कि अरे भाई ये गांधी तो हमारे सोशल ऑर्डर को तोड़ रहा है, आप इसके अगेंस्ट बात करिए। सरकार को तो चाहिए ही था, सरकार तो वैसे भी सोसाइटी को पोलराइज करना चाहती थी, हिंदू धर्म के नाम पे तोड़ दो, कास्ट के नाम पे तोड़ दो। तो सरकार ने टेम्पल एंट्री बिल को डिफीट करवा दिया। टेम्पल एंट्री बिल क्या था कि भैया सब हिंदूज को टेम्पल के अंदर ही घुसने की आजादी है। अगस्त 1934 में सरकार ने इस चीज को डिफीट करवा दिया। जो ऑर्थोडॉक्स हिंदू ओपिनियन था वो गांधी जी के अगेंस्ट था, बट गांधी जी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। गांधी जी ने बोला मैं डिप्रेस्ड क्लासेस को, जिनको वो हरिजन बोलते थे, इनको मैं सपोर्ट करता हूं और मैं मरते दम तक इनको सपोर्ट करूंगा। तो वो लोग जो ये सोचते हैं कि गांधी जी कास्ट सिस्टम को सपोर्ट करते थे, भैया बहुत गलत सोच रहे हो। खैर चलो, वो आपकी सोच है, आप जो रखना चाहो रख सकते हो। उसके बाद ये चीजें तो गांधी जी ने करी, अपर कास्ट को उन्होंने कुछ हद तक क्रिटिसाइज किया, अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट उन्होंने बात की। फिर उन्होंने बोला कि हरिजन्स के खिलाफ जो माइजरीज हुई हैं उन माइजरीज को सॉल्व करने की जरूरत है। और एक बात है, लगातार गांधी जी की आइडियोलॉजी को बाबा साहब और जो दूसरे डिप्रेस क्लासेस के लीडर थे वो अटैक करते थे, लेकिन गांधी जी पलट के जवाब नहीं देते थे। गांधी जी जानते थे कि मेरे ऊपर अगर कोई मेरी निंदा कर रहा है तो अपने नॉन वायलेंस के सिद्धांत के थ्रू मैं अपनी निंदा को सुने सुनूंगा, और अगर उसमें कुछ सही निंदा है, मैं कुछ गलती कर रहा हूं, तो मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। इसलिए अंबेडकर साहब जो खुलेआम गांधी जी के अगेंस्ट बात बोलते थे, गांधी जी ने बहुत खुलेआम अंबेडकर को अपोज नहीं किया। और गांधी जी ने बोला कि जो हमारे शास्त्र हैं, ये वेद पुराण है, इनमें कहीं पे भी ये नहीं लिखा है कि अनटचेबिलिटी को सपोर्ट करना चाहिए। और अगर कहीं लिखा है अनटचेबिलिटी को सपोर्ट करना चाहिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल मनुस्मृति, तो वो टेक्स्ट ही गलत है, वो शास्त्र ही गलत है। ये साफ साफ गांधी जी ने बोल दिया। लेकिन गांधी जी ने अनटचेबिलिटी के मुद्दे को बाकी मुद्दों से नहीं मिलाया। तो भैया इंटरकास्ट मैरिज, इंटर डाइनिंग, यानी कि अपर कास्ट और लोअर कास्ट के लोग बैठ के खाना खा रहे हैं साथ में, अपर कास्ट और लोअर कास्ट के लड़के लड़कियों या लड़के लड़कियों के बीच में शादी हो रही है, तो इस चीज को अनटचेबिलिटी के मुद्दे के साथ गांधी जी ने नहीं उठाया। गांधी जी ने अपने मूवमेंट को सिर्फ इस हद तक लिमिटेड रखा कि अनटचेबिलिटी की प्रथा को खत्म करो, ये जो डिसएडवांटेज पे है लोअर कास्ट, इसको खत्म करो। अब आप बोलोगे कि इंटर मैरिज के मुद्दों क्यों नहीं उठाया, उसका एक रीजन था। देखिए, मैरिज एक बहुत सेंसिटिव इशू था। जो लोअर कास्ट के लोग थे उनके अंदर ही कास्ट का सेग्रीगेशन इतना ज्यादा था कि वो अपने अंदर की ही कास्ट में लड़के लड़कियों की शादी नहीं करते थे। ऐसा नहीं था कि जो अपर कास्ट के लोग हैं वो लोअर कास्ट के लोगों के फैमिली के बीच में रिलेशंस नहीं होंगे। इनफैक्ट अपर कास्ट में भी बहुत प्रकार की अपर कास्ट थी, तो हम यहाँ के पंडित हैं, हम वहां के पंडित हैं, और लोअर कास्ट के लोगों में भी हम यहाँ के लोअर कास्ट के लोग हैं, हम वहां के लोअर कास्ट के लोग हैं। तो वो आपस में भी उनकी कास्टें इस हिसाब से बटी हुई थी कि शादियां नहीं होती थी, साथ में बैठ के खाना नहीं खाते थे। तो कहीं ना कहीं साथ में बैठ के खाना खाने वाला इशू, आपस में शादी कराने वाले इशू को गांधी जी ने प्रोएक्टिवली नहीं उठाया, क्योंकि गांधी जी जानते थे इतने सेंसिटिव मुद्दों को मैं इतने रेवोल्यूशनरी बेसिस पे उठा दूंगा तो बवाल मैं जो करने की कोशिश कर रहा हूं मुद्दा उससे भटक के कहीं और ही चला जाएगा और ये पूरी तरीके से अंग्रेजों के फेवर में हो जाएगा। तो गांधी जी ने बहुत ही प्रॉपर तरीके से, बहुत ही स्मार्ट तरीके से अपनी अप्रोच को रखा। वर्णाश्रम धर्म की जो व्यवस्था थी, जो कास्ट की व्यवस्था थी, इसको रेडिकली चेंज करने की कोशिश की गांधी जी ने, बट कुछ हद तक वो इसमें सक्सेसफुल हो नहीं पाए। एक चीज में वो बहुत हद तक सक्सेसफुल हुए, अनटचेबिलिटी को हटाने को। कहीं ना कहीं जो अपर कास्ट के लोग थे बहुत सारे, उन्होंने गांधी जी की बात को समझा, गांधी जी के मैसेज को समझा और उनका साथ दिया अनटचेबिलिटी को हटाने के लिए। कहीं ना कहीं इस अनटचेबिलिटी को हटाने के लिए अपर कास्ट के लोगों से सीधे सीधे नहीं भिड़े गांधी जी, क्योंकि वो सोसाइटी में पोलराइजेशन और लड़ाई नहीं छेड़ना चाहते थे। और यहाँ पे गांधी जी ने हरिजन सोसाइटी को रिफॉर्म करने की बात की, तो हरिजनों के बीच में एजुकेशन को फैलाना, उनसे बोलना कि आप सफाई से हाइजीन के साथ रहिए, आप बीफ ये गाय का मांस और जो डेड एनिमल्स का मांस खाना है इसको छोड़ दीजिए, आप शराब पीना छोड़ दीजिए, तो इससे ओवरऑल आपका जो हिंदू धर्म का रिफॉर्म होगा। अब ऐसा नहीं है कि उस समय के पंडित मांस नहीं खाते थे, उस समय के पंडित भी मांस खाते थे, आज के भी खाते हैं, ठीक है ना। तो लेकिन कहीं ना कहीं ओवरऑल जो वजहें थी, कुल मिला के जो एजुकेशन ना होना, ठीक है ना, साफ सफाई से ना रहना, इस तरीके की जो प्रॉब्लम्स थी जो कि हरिजन्स के बीच में प्रेवलेंट थी, इसको गांधी जी ने लोअर लेवल पे उनके साथ इन्वॉल्व होकर साफ करने की कोशिश की और कहीं ना कहीं इसको पॉलिटिकल मूवमेंट नहीं बनने दिया। गांधी जी ने हमेशा एक बात बोली कि हिंदुइज्म एक धर्म है और हिंदू सोसाइटी को मैं अंदर से नहीं तोड़ने दूंगा, और कहीं ना कहीं हिंदू सोसाइटी को उन्होंने टूटने नहीं दिया। आज की डेट में देख लीजिए दोस्तों, भले ही रिजर्वेशन है, कहीं ना कहीं जो डिप्रेस क्लासेस के लोग थे वो अपने दम पे ऊपर उठ के आगे आ रहे हैं, चीजें सुधर रही हैं। और ये गांधी जी की ही मेहरबानी थी कि आज तक कास्ट के नाम पे, वैसे तो देखिए सोसाइटी बटी ही हुई है, लड़ाई अक्सर कर आपको देखने को मिलती है, तो आप ये नहीं बोल सकते कि लड़ाई नहीं होती अपर कास्ट लोअर कास्ट में। रूरल इलाके में आज कुछ ऐसे गधे हैं अपर कास्ट के जो लोअर कास्ट को दबाते हैं, ठीक है ना। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं सोसाइटी ही ना टूट जाए, हिंदू धर्म ही ना टूट जाए, इस बात को गांधी जी ने इंश्योर किया। अगली वीडियो में हम लोग आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस जो गांधी जी के बीच में थे और हमारे बाबा साहब के बीच में थे, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you for watching friends, I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। Have a great day, good bye.